फिर स्वारत में भी जुक जाता है कितना अकड़बाज बेकती हो जब ओट मांगने जाता सब के हांत जोड़ता है भाई मने भाईया मने दादी मने दाई मने भाईस मने बहल मने हांत जोड़ता है ओट देने भैस मने फिर क्यों ऐसा जुक जाता है स्वारत में भी जुकता है आदे लेकिन प्रेम में उससे ज़्यादा जुकता है आदे देखी यहां प्रेम की बात सोचें कल यहां के टी आई जी कुंडा से आए राजेस जंगें क्या नाम जांगडें राजेस जांगडें थे सिधे बेट जाओ सब लो राजेस जांग्ल वही कम उमर का टी आई है होश्यार है तो मैंने उनको बिठाया और मिला और फल वल खिलवाया तो मेरे को फल दे रहते हैं आप पहले खाई दा क्योंकि बहुत लोग पढ़ते हैं जब किसी के हाँ खाओ तो खिलाने वाले खिलाओ अगर जहर डाला हो पहले वही मरे तो दो पुलिस का आदमी खत्रेम क्यों पड़े फर्स्ट हमी को खिलाया कि तुम ही निपड जाओ फिर बाद को हम देखते हैं खेर उसके मन में ये भावना तो नहीं थी पर कई लोग ऐसा रखते हैं भावना फिर उन्होंने भी खाया उनके साथ कांस्टेबिल थे वनी स्टार थे ए यसाई ये सब खाए फिर मैंने अपने संत को बुलाया जो पुलिस विभाग देखता हमारा संत कृष्णा दस उन्ने काहिंद से मिला देता हूँ तुम मिलाया तेखी प्रेम की बाद बता रहा हूँ तो कृष्णा दस ने उनको हाँ जोड़कर शाहीब बंदगी किया और कहा कि संतों की तरफ से आपका अमंत्रन है सबसंग में सब संतों की तरफ सिन्जी मंतरण आप आई आगा नमस्कार साही बंदी तो मैं देखा मुझे अच्छा लगा तो आदमी के अंदर जब प्रेम होता है तो बिनम्र भी हो जाता है और शेहन शिलता भी आजाती है इसलिए पती से इतना प्रेम करो कि कितने ही घर में कश्ट हो सब हस्ते हस्ते सह सको पतनी से इतना प्रेम रखो कि कोई तकलीफ आये तो उसके साथ हस्ते हस्ते जेल लो माता पिता से इतना प्रेम रखो कि कोई प्रोब्लम्स है तो मुश्करा कर इसको सह सको और ये भी याद रखना अपने बच्चों से भी इतना प्रेम रखो अगर बच्चा फेल हो गया है तो भी हस्ते हस्ते बच्चे को निवा सको बारवंकी जिले में मेरा सत्संग हो रहा था जहां से अभी सत्संग करके मैं आया हूँ खैरा गाउं हूँ डिश्टिक बारवंकी उत्तरप्रदेश तो वहां का एक बच्चा बोला कि मैं आपसे अलग मिलना चाहता हूँ हमने का साथ में ही मिल लो बोले अलग मिलूँगा तो मने का अलग मिल ले न फिर तो मिला अलग मिलने का प्रोब्लम क्या है बोले पूरा घर इंजक्शन मार रहा मेरे तो मने बीमारी ज्यादा है क्या बोले बीमारी उमारी कुछ नहीं है हमारे जो दादा है वो भी दादी भी मा भी पिता भी चाचा भी सब यही करते हैं मन लगा कर पढ़ना खोब पढ़ाई करना नोकरी लेना है नोकरी पाना है सरकारी नोकरी जाना है जल्दी नोकरी मिलनी चाहिए बोले हमारा मन इतना टूट गया है अब मैं सोचता हूँ क्या करूँ तो मैंने का सादू बनोगे बोले इसमें तो बहुत मुस्किल आईगा सादू तो नहीं बन पाऊंगा लेकिन इतना जरूर है कुछ रास्ता बता तो मैंने उसको समझाया कि तुमारे दादा जी, दादी जी पिता जी, माता जी, चाचा जी तुमारी पतनी सब इसले कह रहे हैं, ताकि तुमारा मनोबल बढ़ जाए और बढ़ने के बज़ा है तुमारा घट गया बोले इंजक्शन ज्यादे लग गया टार्चर हो गया टार्चर बता था ऐसा इंगलिस सब्द ढूड़ा है हमको बहुत टार्चर कर दिया है तो मैंने कहा कि तुम इसकी चिंता मत करो उनको सबको धन्यवाद दो वो तुमारी सब चिंता करते हैं इसलिए तुम से कहते हैं पढ़ो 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 तुम उनको धन्यवाद दे करके पढ़ना सुरू करो, मुश्क्रा कर रहो, उदास मत रहो, सुस्त मत रहो, डिप्रेशन में मत जाओ, और हसा करो, तो थोड़ा हसा हो, हमने कहा, तुमारे नीचे गिरने के लिए वो लोग नहीं कह रहे हैं, तुमको उपर उठाने के लिए कह रहे हैं, और तुमारे प्रेम ज उसी को कहोगे, उसी को सुधारोगे, उसी को समझाओगे, उसी को खिलाओगे, उसी को पिलाओगे, उसके सोने की भी चिंता करोगे, और याद रखना जहां प्रेम नहीं होता है, वहां ये सब कुछ बात खतम हो जाती है, और आदमी उससे दिल को अलग कर लेता है। तुम्हारी पतनी यदि कहती है बुसर्ट सफेद रंका उतारो पीले रंका पहनो तो समझ लो उसको तुम्हारी बहुत ज्यादा चिंता है बहुत चिंता रहती है कि मेरा पती देखनें भी सुन्दर लगे कपड़े भी ठीक लगने चाहिए यदि आपकी पतनी आपके सामने से मीठा की प्लेट उठा ले जाती है और खाने को नहीं देती है क्योंकि तुमको सुगर होने वाला है डाक्टर ने बता दिया है तो समझ लेना आपकी पतनी आपसे ज्यादा प्रेम रख रही है अगर चावल नहीं दे रही आलू नहीं दे रही मीठा नहीं दे रही अब मीठा उठा लेती है फट से तो महान है वो पत्नी जो तुमारी इतनी चिंता करती है तुम इतने बिचित रादमी हो जो तुमको तुमारी भी चिंता नहीं है सुगर हो गई है फिर भी मीठा खा रहे तुमको फिकर नहीं अपनी, तुमारी फिकर तुमारी पतनी को है, ऐसी पतनी को धन्यवाद देना, वो महिला तुमारे घर की महिमा है, सोभा है। धाई अच्छर प्रेम का पढ़े सुपंडित हो, पोथी पढ़ी पढ़ी जगन्मा पंडित हुआ न कोई, अच्छर प्रेम का पढ़े सुपंडित हो, प्रेम पाट का चोलना पहर कभी रूना, पानिप दीन हो तास को तनमन बोले साच्छ। और मनुष तो प्रेम का सागर है, तुम्हारे पास में थोड़ा प्रेम नहीं है, तुम प्रेम के सागर हो, गोपाल साओ, प्रेम के सागर हो। मनुष कुत्ते से प्रेम करता है, बिल्ली से प्रेम करता है, चुहे से प्रेम करता है, चिडियों से प्रेम करता है, और मनुष के अंदर जब प्रेम प्रकट होता है, तो मचलियों को भी आटे की गोलियां खिलाता है, कुत्ते को दूद पिलाता है, बिल्ली को दूद पिल जाता है और चिणियों को भी प्रेम देता है बच्रू को प्रेम देता है भेंश के बच्चे को भी प्रेम देता है पसो पंचियों को भी प्रेम देता है और मनुष्पडोशियों को भी प्रेम देता है और जब इसका प्रेम बहुत विशाल रूप हो जाता है पुरे देश के लिए कुछ करना चाहता है प्रदेश के लिए कुछ करना चाहता है इसके दिल में होता है अपने गाउं के लिए भी कुछ बढ़ा कर दूं और ऐसा कर दूं कि मेरा गाउं सब गाउं से निरला गाउं बहुता है और आपके गाउं का कोई विक्ति आगे बढ़ रहा हो तो टं अपने गाउं का अपने बराबर ही रहना चाहिए आगे जाना नहीं चाहिए लेकिन अगर तुम्हारे गाउं का कोई वेक्ति आगे बढ़ गया मुख्यमंत्री बन गया प्रधान मंत्री बन गया या बिधायक बन गया या शांसद हो गया तो अपने गाउं की रोडे तो कम से धनवान बने गुडवान बने महान बने यसस्भी बने तेजस्य बने तो उस से अपने घाउं का ज्यादा अपने छेत्र का ज्यादा है इसलिए उसको हिम्मत बढ़ाना चाहिए मनोबन देना चाहिए कि हां तुम आगे बढो अभी मैंने सुना है कि एक गाउं का विक्ति कलक्टर हुआ है उत्तर प्रदेश में तो इस गाउं के लोग कह रहे थे कि हम लोग इस इंतजार में हैं कि हमारे जिले में ट्रांसफर होकर आ जाए और यहां कुछ अच्छा कर दे रहा तो मैंने कहा कोशिश करो ट्रांसफर होकर आ जाए और यह गयासा बना वो ट्रांसफर होकर अपने जिले में ही पहुँचा एक बाल और पहुचा तो अपने गाउं को चमका दिया क्योंकि उसके पास सारे फंड वंड सब विसारा दिया थोड़ा सा कि मारो इधर निकालो थोड़ा सा शारा ठीक ठाक करा दिया चार छे गाउं पास पड़ो उसके वो भी और अपने जिले को विसेश रूप से आगे बढ़ाने के लिए उपर से फंड भी लाया कि मेरे जिले में कुछ नया कुछ अच्छा कुछ बड़ा होना चाहिए कुछ कसर नहीं रहनी चाहिए अभी एक साधू हुआ है गुजरात में तो जिस गाउं में उसका जनम हुआ था बड़ा संत हो गया तो उस गाउं में उसने बहुत बड़ा मंदिर बनाया है तीन सो करोड का मंदिर खड़ा किया है तीन सो करोड का बड़ा धरमशाला बनाया है और एलान कर दिया है कि गाओं का आदमी जो अपने घर में चूला न जलाना चाहता हो हमारे मंदिर में आ करके नेशुक भोजन करें और डेली वहाँ पर एक हजार लोगों का सुबे और एक हजार लोगों का साम को फ्री भोजन होता है गाओं की लोग भी वही माल चक लेते हैं कभी कभी घर में बनाते ही ड़े और लोग कहते हैं बहुत अच्छा माहान पुरुष पैदा हो कोई तुमारे गाओं में अगर बड़ा आश्रम खड़ा हो रहा हो उसको बनने दीजी उस आश्रम की वज़े से तुमारे यहां की जमीनों के रेट बढ़ेंगे उस आश्रम की वज़े से रोटे चवडी होंगी उस आश्रम की वज़े से जल योजनाई भी आएंगी उस आश्रम की वज़े से तुम्हारे गाउं में बहुत सारी सुविधाएं बढ़ेंगी तुम्हारे गाउं का नाम बढ़ेगा यस बढ़ेगा बहुत दूर तक नाम चला जाएगा इसलिए याद रखना ऐसा कोई बड़ा काम होना कोई तुम्हारे गाओं के पुडोस में फेक्टरियां खोल रही हो बड़ी बड़ी टाटा जी खोल रहे हो बिड़ला जी खोल रहे हो मुके संबानी खोल रहे हो फटा फट उनका स्वागत करो गरम चाय पिलाओ ठंडा शरबत पिलाओ आईये खोलिये हम सब साथ में हैं तो अपने को क्या लफड़ा फसा उसमें तुम सोचोगे मेरी जमीन चली जाएगी जाने दो जमीन सब जो आपकी जमीन पांच लाक रुपी एकड़ है साथ लाक रुपी एकड़ है वो चालिस लाक रुपी एकड़ खरीदेगा सारी जमीन बेस दो मकान बेस दो 20 किलो मीटर द इदे लो तुम गौटिया जी बनगे लफड़क खतम हुआ बिड़ला जी को इधर आने दो तुम उधर जाने दो हाँ चतुर बनो चतुराई हम सिखा देंगे आपको मैं तो सौशता हमारा आश्रम जहां है वहाँ कोई फैक्टरी खोले आश्रम ले ले तो मैं उसको दे दूँ सब बना बना आश्रम दे दू टोटी टाटा सब बात्रों ले जाओ जंजट खतम करो अगर वो पचास लाख में आश्रम बना है ओ दस करोड देगा फट से दे दूँगा मैं और फट से उससे हम चार एकड में आश्रम है चालिस एकड खरीद कर बड़ा बना लूँगा फट से छे महिने बन जाएगा उसका लफड़ा खतम हो गया हम चालिस बुना बड़े हो गए जाकर तुम कहते हो यहाँ कोई बड़ द्यूहत होश यहार मैं जी का दहोद से इस्टार्ट किया भाई रोड यात्रा दाहोद से लेकर के समदर किनारीय जंबू सांध किया मैं आमोद तक गया पूरा रोड के दोनों तरह फेक्ट्री ही फेक्ट्री किसमें इक एक कंपनी में 500 लोग, 1000 लोग! नोकरी करते हैं और सब company बनी हुए तो मैंने लोगों से कहाई यह company आपने बनवा दिए खेती किसमे करोगे बोले खेती जरूरते नहीं तो जिसने जमीन दिया उसके घर के सब लोगों नोकरी दे दिया और नोकरी से बेता नाया और में इनका पचास गुना रेट मिला तो हम यहां से दूर जाकर पचास किलो मीटर पर खरीद लिए पचास एकड़ हमारे हो गए फारम हाउस और हमारा आनन्द आ गया हम तो सोचते मेरा घर भी ले जो फेक्टरी बनातों क्या फर्क पड़ता पुराना है गिर जाने दो उसको नया बना लेंगे अपन जरूरत नहीं इधर राइपुर में बना लेंगे चलके विलाजपुर बना लेंगे पंडरियम बना लेंगे कबीर धाम में बना लेंगे कोई जरूरी है कॉंडा बुरी में कॉंटम पड़े रहो यहां तो ऐसा कोई विक्ति आगे बढ़ने लग ज चाहिए, सहीयोग करना चाहिए और उसकी कोई पेंड बड़ा जब होता है ना तो उसकी चाया कितने लोगों को मिलती, लकड़ी कितने लोगों को मिलती ओक्सीजन कितने लोगों को मिलती और उस पेड़ में फल कितने आते, कितनी चणियां फल खाती, कितने आदमी फल खाते, सोचो तो ऐसे जो विक्ति उन्नती करने लाइक हो, उसको मदद करना चाहिए और अपने गाउं में उसको आगे बढ़ाना चाहिए जिले में आगे बढ़ाना चाहिए और भाईयों बहनों अपने जिले का आदमी भी आगे बढ़ रहा है हर फिल्ड में बिजनेस में भी आगे बढ़ो पीछे मत रहो धन्वान बनो, गुडवान बनो, महान बनो, चरित्रवान बनो करतब विवान बनो, विवेकवान बनो, बुद्धिमान बनो गरीब बन करके भी मज जीओ अलवा जलवा जिन्दगी मज जीओ टाप की जिन्दगी जीओ अच्छा मकान बना कर रहो अच्छी गाड़ी में चलो यह फंटी संटी गाड़ी में नहीं चलना है फंटी गाड़ी उसको यह ठंडर्ड होती ना हो अच्छी गाड़ी लो साड़ी सस्ती गाड़ी महेंगी पहनो ले लो साड़ी में क्या साड़ी कौन देखता साड़ी तुमको लेकर थोड़े जाएगी कबिर धाम, गाड़ी लेकर जाएगी कितनी महिलाओं की साड़ी देखो तो चेन्नई की साड़ी है घर में चीनी नहीं चाहे में डाल देखो चेनने इक साड़ी पहने घूम रही है पहन कर साड़ी निकनी पहन कर पहन कर पहन सरट निकले तो कोई तो देखता नहीं इनको कैसी है तो खुद मुड मुड कर पीछे अपने पीठ को देख दिने हम ठीक कर जो कोई देखने वाला नहीं तो अपने खुद मुड़ के देख अरे ये लपड़ें कहा फस रही हो ये सब छोड़ो जंजट ज्यादा बालो में टाइम भी बरबाद मत करो दो तीन महिने में कंची स्थे थोड़ा काट कोट दिया करो इसको बाल और लपेट के बांदो पीछे चोटी बस हो गया खोश रहो मेंद से काम करो गम खा लिया करो घर सर्ग बन जाएगा सर्ग में किसी का घर नहीं बन सकता है लेकिन गरणटी से कहता हूँ सबहाव अच्छा हो गया विचार अच्छे हो गए तो तुम्हारे घर में शर्ग बन सकता है चार बाते जिसके घर में होती हैं उसका घर स्वर्ग बन जाता है स्वर्ग इस्थिता नाम इह जीव लोके चत्वारे चिन्हानी बसंत देहे दान प्रशंगो मधुरा चबानी देवार्चनम ब्राम्हन तरपणस चाहे जो दान करता है दान का प्रभाव बहुत बड़ा है बहुत बड़ा ही इसका प्रभाव तो मैंने जब मैं यूपी से चला हूँ तो रास्ते में एक टोल टेक्स पर हमारे आगे दूसरी गारी थी हमारी ही उसको रोंका टोल टेक्स वाले जा कौन है क्या है पूँच रात तब तक एक मात्मा निकला पड़ोस में फटे कपड़ा पहने था बहुत सी गठली पुटली लादे हुए था नंगे पाउँ था दाढ़ी जटा थी तो मैंने उसको बुलाया इधर आप तरा मात्मा जी तरा तो मैंने अपने संत जैसे पूचा कोई चादर है इसको उड़ा दू ठंडी है तो मात्मा जी ने का कोई नहीं है तो हमने का तो जो हम उड़े थे वही लाओ फिर तो जो मैं मैं अपनी भी दे देता अब वहाँ काँ दुकान मिलेगी तुम को नहीं है नहीं तब तक वो चला जाएगा उसको कब दोगे भी दे दो तुम अपनी नहीं ख़ीद लेना तो मैंने अपनी वाली चादर जो अच्छी थी उसको दिया उड़ाया और बीस रुपे दिया हमने का नास्ता कर लेना बाबाची संत जीसे हमने का बीस रुपे दो चाइवाई पी लेगा तो ये देख करके वो टोल्टेक्स वाले फिर हमारे साइड में आए और मेरे हाँ जोड़ा बोले सब गाड़ी निकाल लुगा टोल्टेक्स नहीं लूँगा मैं आप बहुत महान हो ये साधू का स्वागत किया सेवा किया दुगा हमने का इसका ही नहीं राजिम कुम मेले में चार सो अठावन साधूर को सबको कंबल बाटा था मेले बोले अच्छा तो महराज गलती हो गई अब जाओ आप जाओ ठीक है तुरन दान का प्रभाव पड़ा ये दान में बहुत बड़ी सक्ती है कन्वाण दान रक्त दान वस्त्रदान अन्न दान प्रेम दान स्रम दान धन दान भुम्मी दान आश्रम दान मंदिर दान मंदिर बना कर समाज के उद्धार के लिए दान कर दो लोकार पन कर दो समाज को सौप दो अगर छमता है आश्रम बना करके समाज को सौप दो कि अब आप लोग चलाइए और सब लोग कल्याण कीची अब मैं अपना अधिकार खतम करता हूँ इसमें से दान कर दिया योग संयोग है तो आज स्रम के लिए मंदिर के लिए भूमी दान कर दो और जब मकान बनाओ तो दो फुट जगे समास सेवा के लिए दान कर दो सड़क पर मत बनाओ सड़क से दो फुट ज़्यादा छोड़ दो कितने लोग मकान बनाते हैं तो सड़क पर बना देते हैं कोई कहे तो कहते हैं तुमको भी इसी निव में डालते के तो कौन लड़ाई करें इसे मकान बनाईए जमीन में ज्यादा मत फैलाईए चार मंजिल ले जाईए नीचे चार कमरा दूसरी मंजिल पर तीन कमरा तीसरी मंजिल पर दो कमरा चौती मंजिल पर एक कमरा और हर मंजिल में लेट बात किचन बना दीजिए सबसे नीचे मंजिल में सामान और मेहमान रखो दूसरी मंजिल में तुम रहो पतनी रहे बच्चे रहे और तीसरी मंजिल में बेटे बहु को रखो जिसकी साधी हो गई और चौथी मंजिल में बस कभी-कभी इच्छा होआवा खाने की उपर चले जाओ दूसरे गाउं से दिखाई दे चौथी मंजिल का रूम कि जिनका चौथी मंजिल का मकान है उसी का नाम जनलू साहू है उसी का नाम सैलेंदर साहू डाक्टर है वो गोपाल साहू वही है चौथी मंजिल वादा अब तुमने इतना लंबा चवणा फैला के रखा है कि कभी उसको बना ही नहीं पाओगे उपर मंजिल की हवा खाईए नीचे जगे छोड़िये नीचे पीछे बाड़ी रखिये जिसमें महिलाएं सबजी उगाएं दो घंटे हर महिला जाकर उसमें भीड़े जाकर के टमाटर है भाटा है भिंडी है उसमें लगाएं उसी अंदर पीछे भेंस पाले गाए पाले दस लीटर दूद रोज बेचो कम से कम डेली पांसो की प्राफिट होनी चाहिए नहीं तो लेडीज बैठे बैठे सब अभी भजन गा रहे थे हैदर गढ़ बारवं की जिले मेरा प्रवचन था सोभा यात्रा निकली तो उसमें भजन गा रहे थे सिव जी का सिव जी बोले गवराजी से गवराजी कुछ इतना आराम ना किया करो जी मोटी हो जाओगी कु गवराजी से सिव जी बोले तो गवराजी बोले कि सिव जी तुम्हारे साथ कहलास परवबत पर चढ़ जाऊंगी और तो मैं चढते चढते फिर दुबली हो जाऊंगी ऐसा मज़ेदार का रहे थे तो महिलाओं को भी उधर काम करना चाहिए और उपर को आश्मान में ले जो आस्मान में कोई जगड़ा ही नहीं है, मुचे अपना उठाईए, शड़क से छोड़ दीजिए, ये सेवा है, भग्मान को किसी ने नहीं देखा है, लेकिन इनसान को देखा है, पस पच्छी को देखा है, पस पच्छी और इनसान के अंदर छिपा हुआ, आत्मा रूपी परमात्मा रहता है, और इनसान को सुख देना, पसु पच्छी को सुख देना, यही भग्मान की सबसे बड़ी पूजा है, और इस पूजा को जो करता है, उसी का कल्याड होता है, हमारा धर्म हो सेवा हमारा कर्म हो सेवा वस्तरदान भी कीजी जादा नहीं कर सकते हो संकल्प लेलो साथ गरीब महिलाओं को एक एक साड़ी देंगे साल पर ग्यारा गरीब लोगों को एक एक कंबल देंगे अरे ग्यारा सो लोगों को देने की अपनी छमता नहीं है यथा सकती को कोई गरीब आत्मी है किसी गरीब की कन्या का बिवा है ये कन्या की बिवा हमें एक बुरी शकर दे दो देखो आप कहते हो मेरे से गाउं की लोग जलन करते हैं तुम उन्नती कर रहे हैं उनको कुछ देते नहीं तो जलन तो करेंगे आप उन्नती करो तो उनका हिस्सा दो न गाउंवालों को कुछ फायदा करो अब सारा विकास करकर के अपनी जेब में रख रहे हैं तो तुमारी जेब काट देंगे वो लोग गाउं वालों को भी सहयोग कीजिए आपकी उन्नती में कभी गाउं का आदमी कोई बाधक नहीं बनेगा जलन नहीं करेगा कुछ भी नहीं कर सकता है आपका जब विकास होने लगे गाउं में एलान कर दिये कि गाउं की हर बेटी मेरी बेटी है हर बहन मेरी बहन है और जिस बहन बेटी की शादी होगी एक कुंटल सकर मेरी और से मैं दूँगा आप देखिए कोई जलन करे तो बता देना वो सकर का जलाव बना करके जले भी तैयार करेंगे जलन क्यूं करेंगे करके देखना इसको आप बहुत बड़ी बात है ये अपनी कमाई का दस परशेंट गाउ समाज की शेवा पर लगाना चाहिए दस परशेंट अपने परिवार रिष्टे धरों पर लगाना चाहिए नहीं तो परिवार के लोग ही तुमारी निंदा शुरू कर देंगे और दस परशेंट धरम में लगाना चाहिए सादू संत पर नहीं तो तुमको ज्यान कहां से मिलेगा तो सद बुद्धी नहीं रहेगी बुद्धी बिगड़ जाएगी तो दारू पियोगे जुआ खिलो पूरा बरबाद हो जाओगे इसलिए 10 परशेंट दे दो 90 परशेंट तो बचने दो बिजे मालिया को सतसंग नहीं मिला सादू संत नहीं मिले गुरू का ज्यान नहीं मिला इतना धनवान होकर किंग फिसर हवाई जहाद चल रहा था इतना उसका पतन हुआ की बरबाद अब सोचो तो आप जब धनवान होने लग जाओं उचेपद पर पहुँचने लग जाओं मान सम्मान बढ़ने लग जाए अधिकार प्रभाव बढ़ने लग जाए तो उस समय तुमारे जीवन में तुमको कंट्रोल करने के लिए तुमारे मन को काबू करने के लिए कोई ग कियो सकता होती कोई महात्मा की होसकता होती है जैसे राम भगवान को बच्पन में ही गुरुवसित ने कंट्रोल किया और जमान हुए तो विश्वमित्र ने कंट्रोल किया और बन को गए तो वहां बहुत सादोसंद रिशी मुनी अगस्त मुनी भरत द्वाज बालमिक जैसे रिश्यों के चरणों में बैठ कर ग्यान प्राप्त किया तब उनकी जमानी कंट्रोल हुई और जब जमानी कंट्रोल हुई तो इंसान की रूप में राम भग्वान कहलाए और उनकी पूजा होने में तुमको कोई कंट्रोल करने वाला ही नहीं है बे कंट्रोल चल रहे हैं माता पिता थोड़ा बहुत कंट्रोल करते थे और तो मर गए पतनी के कंट्रोल में तो रहने वाले नहीं हो उसको कहते तो तुम्हें मारूंगा मैं बोलोगी अगर जाता है अब कंट्रोल खत्म है तो बिना ब्रेक की गाड़ी की दसा क्या होगी एक्सिडेंट होगा गाड़ी तूटेगी बैठने वालों की खोपड़ी फूटेगी आपके पास में ब्रेक लगाने वाला कोई विक्ती होना चाहिए चाहे जो विक्ती हो चाहे ज्यान से ब्रेक लग जाए चाहे ज्यान की द्वारा विवेक प्राप्त हो तो ब्रेक लग जाए और चाहे कोई सांदूसंत की दर्सन से ब्रेक लग जाए और चाहे कोई सत्संग सुनकर ब्रेक लग जाए लेकिन आपका कंट्रोल आपको आना चाहिए तो आपकी जिंदगी में कभी आपका पतन नहीं होगा सद्व विकास होता रहाए ऐसा वैसा खान पान भी मत कीजी ये पान पुड़िया खाना गुटका खाना गोबर खाना और यहाँ एक वो चलता है और क्या गुड़ाखू चट्थिस गड़ में गुड़ाखू बहुत घेशते लोग है बीड़ी भी बहुत पीते हैं पुड़िया भी बहुत खाते हैं सबसे ज़्यादा यहाँ तो सराप पीते हैं लोग क्या बात है अब तो इंगलिश में बोलते हैं वाइन लेता हैं थोड़ी सी वाइन और आप एक विवेक करिये कि महिलाएं ना वाइन लेती है ना पॉइन लेती है इनको क्या निद नहीं आती है ये क्या जिन्दा नहीं है ये तुम से ज्यादा तंदृस्त हैं पुरसों से ज़्यादा इनके चमक है पुरसों से ज़्यादा ताकत है पुरसों से ज़्यादा खोस है ये वाइन ये हुष्की एरिस्टोक्रेट बैक पाईपर इंगलिश बियर महाँ ठंडी बियर अरे पूरे ठंडे हो जाओगे माराज मत पियो बहुत ठंडी बियर पीना है तो थोड़ा दूद पी लिया करो और पीना है तो रोज सरसंग का ज्यान पी लिया करो और पीना है तो मोबाइल के यूटूब में प्रविचन का अमरत पी लिया करो और पीना है तो रात को नोग जे आस्था बजन चैनल में सरसंग का टानिक पी लिया करो ऐसा वैसा पीना खाना छोड़ दिया करो तू प्यारी का सागर है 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 तू प्यारे का सागर है तू प्यारे का सागर है तेरी एके भूंदे के प्यासे हम लोटा जो दिया तुमने चले जाएंगे जहां से हम तू प्यारे का सागर है तू प्यारे का सागर है तेरी एक भूंदे के प्यासे हम तू प्यारे का सागर है तू प्यारे का सागर है गायल मने का पागल पंची उड़ने को बेकरा उड़ने को बेकरा पंखने को मने आखने दू दली जाना सागर पाग जाना सागर पाग अब तू ही से समझा चले जाएंगे जहां से हम तू प्यारे का सागर है तू प्यारे का सागर है तेरी एक भूने के प्यासे हम तू प्यारे का सागर है तू प्यारे का सागर है इधर जिन्दगी का आए जो में अगर उदर है पौत खड़ी कुन के जाने का है स्मीमा उद जन्यान पड़ी कानों में जरा कह दे कानों में जरा कह दे कि आए कौन दिशा से हम तू प्यारे का सागर है तू प्यारे का सागर है तेरी एक भूने के प्यासे हम तू प्यारे का सागर है तो प्यारे का सागर है तेरी पलेशदूरे वकी जै आप लोगों ने ये छोटे छोटे संत हैं इतना अच्छा गाय है तो ताली बजाकर इनका उत्सा बढ़ा गें अभी सब ट्रेनिंग में हैं गा रहे हैं धेरे धेरे आ जाएगा तुम ताली बजा दोगे तो उनको लगेगा पिल्कुल फिट गया हूँ और तुम कुछ नहीं बजाओगे तो कल सोचेंगे कुछ बिगड जरूर गया हमारा पजा देना चाहिए संतों को अच्छा लगेगा सहयोग दे तो प्यार का सागर है तेरी एक बूंद के प्यासे हो हर मनुष्य लगभग प्रेम का सागर ही होता है आपके पास में बहुत प्रेम भरा हुआ है तुम मिट्टी से भी प्रेम करने वाले इनसान हो पेंड पोधों से भी तुम प्रेम करते हो फोलों से भी तुम प्रेम रखते हो पत्तियों से भी प्रेम करते हो सामान से प्रेम करते हो यदि तुम प्रेम के सागर न होते तुम गाड़ी से भी प्रेम बहुत करते हो गाड़ी में तुम दाग लगने देना नहीं चाहते हो कपड़ों से भी तुमारा प्रेम है, चकपल जोतों से भी प्रेम है घड़ी से प्रेम है, कुर्शी मेंस से प्रेम है रजाई गद्दे मच्छरदानी से भी प्रेम है आपके पास में सोचो कितना बड़ा प्रेम है इतने बड़े प्रेम के शागर तुम हो अपने बच्चों से भी प्रेम किया करो और बच्चों के प्रेम में अपनी कुछ गलतियों को सुधार भी दिया करो और ये भी कहूंगा अपने पती से भी प्रेम किया करो और प्रेम में किसी को धोखा भी मत दिया कुरो और प्रेम का अर्थ बास्ना नहीं है प्रेम का अर्थ विशेविलास नहीं है प्रेम का अर्थ सांसारिक्ता नहीं है प्रेम का अर्थ बड़ी पवित्रता होता है जैसे सिवरी ने राम से प्रेम किया तो प्रेम भक्ती बन गया जब प्रेम उपासना की द्रश्टी से किया जाता है तो प्रेम भक्ती बन जाता है और जब प्रेम बासना की द्रश्टी से किया जाता है तो वही प्रेम भोग बन जाता है मोह बन जाता है और जब प्रेम याद रखना सेवा की दृष्टी से किया जाता है तो वही प्रेम साधना बन जाता है साधना बन जाता है प्रेम के बहुत रूप होते हों अपने पिता जी से भी प्रेम करना अपनी बुढ़ी मां से भी प्रेम किया करो प्रेम से बोल दिया करो उनकी पास कभी कभी प्रेम से बैठा करो मुझे एक डाक्टर साहब मिलने आये तो रोने लगे बोले हमारा बेटा हमारी बहु हमें कभी फोन नहीं करते तो मैंने खा अपना मोबाइल ठीक करा लो जाकर हो सकता उसमें कुछ गड़बड हो तो मोबाइल ठीक कराने दुकान पर गए कि देखो मोबाइल ठीक कर दो बेटा हमारा बेटे का इसमें फोन नहीं आता है तो मोबाइल की दुकान वाले ने कहा कि मोबाइल ठीक है बाबा जी लेकिन आपके बेटे का दिमाग ठीक नहीं है वो तुमको फोन करता ही नहीं इसलिए आता नहीं अपने माबाप को फोन भी कर दिया करो ज्यादा नहीं तो कम से कम तीसरे चोथे साथवे आठवे दिन उनसे बात कर लिया करो उनको तुम क्या दे सकते हो उन्होंने तो तुमको जनम दिया है तुमें पैदा किया है पाला पोशा है पढ़ाया लिखाया है सब कुछ कर दिया अब उनको क्या तुम पढ़ाओगी लिखाओगी या उनको तुम जनम दोगी ये कुछ नहीं करना है खाली प्रेम से बोल देना है और कितने लोग तो ऐसे हैं अपने पिता की पेंसन में ही अब भी परिवार पूरा खा रहा है पिता जी की पेंसन मिल रही 40,000 महिना उसमें पूरे परिवार की कचोड़ी बन रही है आराम से खा रहे हैं फिर भी पिता से रोब लगा रहे हैं कि तुमने क्या समझ रखा है अरे समझा क्या है जो तुम समझो वही समझा और क्या समझा आप लोग कमाते भी नहीं हो मेरी पेंसन में खाते हो उल्टे रोब लगाते हो अब ये कोई मामुली प्रेम है साट साल की उमर तक नौकरी किया तो बेतन सब खाया अब पेंसन 90 साल के होगे तब तक पेंसन खा रहे हो और फिर भी तुम लोग रोब लगा रहे हो तो ऐसे बुढ़े माता पिता के पास बैठ करके प्रेम से हाल चाल को सलमंगल भी पूछ लिया कुछ और कभी कभी उनके लिए कोई सामान भी ले आया करो उनके पास सब कुछ है लेकिन सामान देने से सम्मान हो जाता है कोई सामान भी दे दिया करो जो उनको खाने के लिए पसंद है वो सामान खरीद कर खाने के लिए भी दे तो थोड़ा नमकीन खा ले, अपना स्वाद बदल ले, थोड़ा कभी-कभी उनको फल भी खिला दिया करो, और साथ-साथ में अपने पिता जी को नए कपड़े भी पहना दिया करो, फटे पुराने पहने मत घोमने दो, बोल दो ये किसी को दे दो घरीब को आप, आप नया पहनो हर तीन महिने बाद कपड़े बदल दिया करो, बुढ़ी मा है उसकी साड़ी बदल दो, नई कर दो, चिरकुट खतम करो, चिरकुट करकुट खतम, फस क्लास कपड़े पहनाईए उनको, और पेर भी छुआ करो, जम मिले तो उनके पेर छुकर मस्तक में लगाओ, आज कल के क घुटनों की कमाई मेरे पेट का सवाल है, बड़े नाला एक लोग है, अभी थोड़े दिन बाद पेट छो के पेट में लगादेंगे, कि पेट ही पेट का सवाल है, अरे पेर छो नीचे पेर हैं, पेर नहीं जानते हो तुम, ऊह कहते हैं, बीयसी कर रहा हूँ, बीसी करो चाहे घिस्ची करो तुम्हें अकल तो कुछ भी नहीं आई घिस्ची करने के मतलब ये थोड़े बैल हो गए तो ये हिंदुस्तान की भारती संस्कृती को कैसे तुम भोल गए कुछ भी करो भाव से उनके चरण छोलो स्रद्धा से उनमें आस्था भी रखो अपने गुरु से भी खो प्रेम रखो आस्था रखो स्रद्धा रखो और गुरु का गुडगान करो उनकी महिमा का प्रचार करो उनके ज्ञान का प्रचार करो अभी नानापुरी के चंद्राकर साहब मिले थे हमको कहां हैं चंद्राकर नानापुरी वाले नानापुरी चंद्राकर जो मंदिर बनाए हैं वहाँ तो बता रहे थे कि हमारे गाउं में सलाह चल रही कि आपका प्रोग्राम वहां भी रखेंगे हम लोग बोल रहे थे सलाह चल रही है तो हमने का ऐसी चल जाए स्लाव ечение, फाइनल हो जाए, इसी प्रोग्राम में नारियल देदू, सब को पता हो जाए अगले साल फीर आई है, इसमें कितनी लोगों की इच्छा है कि अगले साल फीर आना, हाथ उठा़ जदा, बिल्कुल बड़ी है, महिलाओं की इच्छा है की नहीं है, अगले साल फीर एसी इच्छा है तो हाथ उठाओ ना दोनों उपर करो ऐसे करो बास समकी इच्छा है जब खोस है फिर आओ यहां रगड़ी मालो आकर तो दो दिन यात्रा किया हूँ मैं दो दिन गाड़ियों के धुर्रे उड़ दे चलते चलते बहुत दूरी है हमारे नेपाल बोर्डर से खोब चला मत तक पहुचा हूँ दो दिन लगा तार चलता रहा हूँ लेकिन मुझे और कुछ दिखता नहीं था बस कॉणडा पुरी कॉणडा पुरी कोडा पुरी कोडा है कोडा पुरी कब पहुचूंगा कोड़ापुरी तिलई भाट के उधर है कोड़ापुरी ऐसा याद आता था और यहाँ जब आया तो मैंने देखा सोभा यात्रा की व्यवस्था मुंगेली से वो बेंड वाजा आया था ठोल वाले और बेंड वाले ऐसा बेंड 36 गड में पहली बार इतना दमदार जोरदार सांदार बेंड हमने देखा सुना बहुत गजब का वो जब बजता था न तो मैं अपने संत से बोला इसमें कुछ गाना नहीं काते हैं खली बजरा टुनमुन टुनमुन कर रहा तो संत जी बोले 36 गड में गाना नहीं काय जाता गुर्द टुनमुन टुनमुन ही करता है मुझे तो पता यह नहीं था वहां उत्तर प्रदेश में और राजस्थान में मद्धरदेश में दो बड़ा सुर्गुल मचाते हैं लोग माईक में गाते भी रहते साथ में कभी राम बनके कभी सेयाम बनके आना उसमें वह म्यूजिक में ही गाना बजाते थे कुछ अपन को तो एक भी गाना याद नहीं तो समझते भी नहीं थे हम स्वास्ते थे टुन्मून टुन्मून कर रहे हैं कुछ गाना बोल रहा थे तो बहुत अच्छा लगा ठोले भी भी बहुत थी धम धम पीटते थे लाइटिंग भी एच्छी थी कभी हरी कभी लाल कभी पीली कभी सफेद तो मेने कमा अब दो छाता आदमी लिये थे भुमाते रहते छाता न चाते थे उसमें भी दिमाग लगा रहता थे भाई छाता नाच रहा है तो ऐसा और बहुत धीरे-धीरे चाल में पहुँचे हम यहां, नानापुरी सी स्टाट को कोड़ापुरी में समाप्त हुआ, सोभायात्रा, लेकिन मैं जल्लू भाईया को धन्यवाद देता हूँ, ग्रामबाशियों को धन्यवाद देता हूँ कोड़ापुरी वालों को, तिलई भाठ वालों को, नानापुर लगा, मैं बहुत प्रभावित हुआ, जब रात में विश्राम के लिए मैं पहुँचा, तो मैं सोचा मेरा विश्राम कहा होगा, तो बताया कि, ओ जलू भाईया के घर में विश्राम होगा, तो अमने का फिर जलू कहा रहेंगे, बोले चाहे जहां रहें, तुम रहो इसमें, तो उनके घर की मातों बहनों को दूसरे घर में सोने जाना पड़ा पता नहीं रात में क्या सोचा होगा कि अब तुम कभी मत आना हमारा घर हमें को निकाले हो तुमको ठीक करेंगे मुन में दुख हुआ हो या ना हुआ हो दुख तो नहीं हुआ है कहा है जल्लो का परिवार दुख नहीं हुआ दुख नहीं होगा दुख इसलिए नहीं होगा कि सत्संग सुनाते हैं तो मनखोस हो जाता है तो तसल्ली हो जाती चलो ठीक है कोई बात नहीं संतों का निवास भी उसी मकान में कुछ संथ हमारे स्कूल में भोजन भंडारा आज स्कूल में है यही स्कूल पास में है स्कूल को ही में इसका जो बनाने वाले उनको धन्यवाद देते हैं वो भी काम आ गया और सत्संग अस्थल की इतनी अच्छी फिल्ड है यह मैदान बहुत गजब का मैदान है इतना प्यारा मैदान है कई काओं के बीच में है बहुत अच्छी जगे है साथ में आसपास में हरे भरे खेतों में धान लगे हुए है बबोल के पेंड दिख रहे हैं संदर वाता वरण है और सरसे अच्छा यह पंडाल भी बहुत अच्छा लगए पंडाल संदर है की नहीं यह तीन खंडों में है यह बीच में उचा फिर इसे कम उचा फिर उसे भी कम उचा हवा में हवा निकलती रहे और संदरता बनी रहे मैं भी अपने उपर देखा पंडाल ये भी गजब का है अच्छा लगा मज़को पीछे परदा देखो क्या चमक रहे सुरण कलग मेरा परदा बिलकुल भालू कलग पीछे काला रन ब्लेक एक दम हम पूरा हुईट और परदा पूरा नाइट रात जैसा काला ये क्यों कला है जानते हाँ इसले कला है कि इसकी जो वीडियो स्ुटिंग हो रही न ये इतनी क्लीन आएगी जैसे पिक्चर बनती है इसले परदा कला दिया गया है वो कला ही रहेगा मेरा लेकिन इसकी श्ूटिंग जब बनेगी इसकी CD, DVD, इसकी pen drive, memory card, इतनी अच्छी बनेगी, कि तुम कहोगे ये तो लगता picture shooting हुई है, ये कोड़ा पुरी में सत्संग की picture बन रही देखो, फिर ये जो crane चल रही न, ये और खतरनाक है, घूमती रहती है, जब स्रोताओं तरफ जाती, स्रोता मेरा नाम लेते है, है संग दो मेरे उपर नग गिरे ये, देखो उसकी गगन चुम्बी दोड है, उधर जा रही है, वो चलाने वाला भी गदगद मुश्करा रहा है, कि घुमा दूँगा सब के उपर, क्रेन, इतने छोटे से गाउं के सत्संग में क्रेन, क्या बात है, और वीडियो केमरे कई लगे हुए है, में साउंड बाक्स गिन रहा था, तो 36 साउंड बाक्स साइद लगा हुआ ये, और 12 ये, तो बारतियां 36, 48 साउंड बाक्स लगा हुआ है, और हारन भी लगा होगा क करीब 30-40, आवाज मधूर है की नहीं है, है मीठी, माइक सेट भी बहुत सुपर कमपनी का लगा हुआ है, यहां कई माइक की मसीने दिख रही की नहीं, सब गायब जंतर मंतर से चलता है, बिना मसीन के, हाँ कुछ नहीं है यहां देखो, कहीं भी तार बार कुछ नहीं, सब खतम, यह आश्रम नेपाल बर्डर से ही संचलित हो रहा है, रिमोट सिस्टम है यह, वाइरलेस, जैसे मोबाइल अमेरिकस बात कराता है, वहीं सचल भाई है, हमारे आश्रम से बहुत अच्छा है, और मैं तो सुचता हूँ, गोपाल साहो मुश्करा रहा, वो भी कभी प्र करवा लेंगे एक प्रोक्राम, सबका कल्याण हो जाएगा, यह गोपाल साहो कहां के रहने वाले हैं, हैं, कोल्यारी, खापा, कापा, कापा, हाँ, उसको देखकर तो ऐसे आदमी काप जाएगा, हाँ, हाँ, बहुत प्यारा आदमी है, पर्षनल्टी बहुत अच्छी है, ज कहां गुम रहे हो, देखो, लंबाई, चूड़ाई, बिल्कुल पेट नहीं है, फिटनेश बाडी, सुन्दर शरीर, कम उमर, काले बाल, काली, शिदरी, सफेद कुर्ता, सफेद पाजामा, आधा कलर हमारा, आधा कलर तुम्हारा, उदर, वीडियो गुमा करके उनका ले ल अब कुछ दानवान भी करना पड़ेगा, क्रेन चल रही है, इतनी अच्छी व्यवस्ता, धन्य हो, कोड़ापुरी वाले सब नर्नारी, कोड़ापुरी के कितने स्रोता हैं, जर हाथ उठाओ, कोड़ापुरी वाले दोनों हाथ उचे करें, डरते क्यों हों, पीछे बैठे बहुत अच्छा है, खोड़ापुरी के 500 लोग हैं, अब हाथ उठाओ, बाहर वाले कितने लोग हैं, बेरी गुट, नीचे कर लो हाथ, अब ये बताओ, ऐसे कितने लोग हैं, जिन्होंने टीवी में भी हमको देखा हैं, हाथ उठाओ, बेरी गुट, तो जब टीवी में द इतने लोगों ने मोबाइल की यूटूब में देखा हैं, वो भी हाथ उठाओ, मोबाइल की अरे, इतने लोग मोबाइल में देखते हैं, कमाल है, तब तो इधर आने की हमें जरूरत हैं नहीं, मोबाइल में देखी लेते, कि आना पड़ेगा गोपाल, हैं, आना आये थे कह रहे थे हम भी अपने उधर प्रोग्राम करवाएंगे कोई ललक गाउ है ललका है अच्छा वहां का अदमी है वो कहां बेठे का हूँ बेठा वह तो उठ चाहां खड़े हो यह देखो कौन गाउं है लगरा चलो अच्छे गाउं का नम लगरा है कहीं लबरान हो ज बहुत बढ़ी है लगरा महान बिक्ती है उसकी सर्दा यहां आये वो चरणच्वा शिरवाल्य बुले गुर्दयो हम भी अपने यहां प्रोग्राम आपका रखेंगे और कोई यह मत समझना कि इसमें 4-5 लाक खर्चा आता है 4-5 लाक वाक कुछ नहीं है यह सब बीडियो कै केमरा यह क्रेन और यह साउंड बाक्स और यह सब होरन और यह पंडान यह बिछावन यह परदे और चार ट्रक में शामान आता है यह सब और यह 50 तखात यह ब्यास गादी वो ब्यास गादी वो ब्यास गादी यह कुर्शियां और यह सब टेबल कार्यल है यह जो कुछ यह का खाली जमीन है यह बाकी जो दिख रहा ये मेरे साथ में आया है सब ठेकेदार का यह सब आपका जंतर मंतर में होता है ज्यादा पेसा नहीं लगता है वो तो बहुत धूर से में आता हूँ ना करीब करीब में 1200 किलो मीटर से आया हूँ आना जाना 2400 किलो मीटर पड़ेगा 240,000 का तो तेल फोके का आने जानेगा यहाँ से तो समझ लो यह 2,5 लाख में पूरा करिक्रम करता हूँ तेल का पैसा ले लेता हूँ बाकी यह सब फ्री कर देता हूँ फ्री हो जाता है तीन गाड़ी संतों के लिए आती है एक गाड़ी प्रचार वहान आती है यह 8-9 गाड़ी का सब खर्चा यह पंडाल का, माईक का, वीडियो का, क्रेन का और सब और 18-20-9 कर करमचारी का बेतन वो सम मिला करके आपका 2,5 लाख में हो जाएगा ज्यादा चिंता क्या करने है बात इसलिए खोल और यही प्रोग्राम अगर यूपी में होता आपका तो कितने महोता मातर एक लाख में करते आप एक लाख में और यही प्रोग्राम अगर हमारे आस्रम के पडोस में होता पचास किलो मीटर पर तो कितने महोता कितने महोता जितने महोता उतने महोता हम बताते कितने महोता केवल साथ हजार में करते हैं यही कारिक लेकिन दूरी ज्यादा है इसलिए थोड़ा जिरूरी है डीजल उजल निकल जाए नौकरों का निकल जाए अब दो दिन आनेम दो दि इन दिन प्रोग्राम साथ दिन लग गया अब करम चारी है बीस करम चारी तो 20 तीया 60 छे तीया 18 थारा हजार तो उसी का हो गया हुम ने गलत जोड़ गया ने तो छे सपे 42 बैलिस हजार उसका साथ दिन का बेतन बना जाकर गया तो पैसे कमाने के लिए ये सेटिंग नहीं है ये तो हमारे ठेकेदार जो है वो बड़ा दयालू ठेकेदार कहाँ आजा इदर ये देखो ठेकेदार साहब ये भी भक्त का लड़का है इसका ठेकेदार है एक और है सुभास कहाँ है ये लोकेश दास है इसको ताली बजाओ ये कुछ लेता ही नहीं है बहुत सस्ता करता है बच्चा और इसके घर भी में गया हूँ इन्होंने भी एक बार मेरा बड़ा प्रोग्राम करवाया है जब ये पान साल के थे तो मैं इनके गउँ पांच दिन रहा था अब इसके बंगले में आराम करता था मेरे को पता नहीं था ये ही बच्चा ठेकेदार बनेगा हमारे बवस्ता देखेगा सबी ये ठेकेदार साहब है बहुत बहुत धन्यवाद ठेकेदार साहब है जिले सुर्शाहों को भी ब्यास गादी धन्यवाद देती है कि आपने इतनी हिम्मत जुटाई कोणापुरी बासियों को आसपास के गाउं वालों को भी धन्यवाद है जो उनके मित्र हैं सहपाठी हैं जिनोंने सहयोग किया तन से मन से धन से उनको भी ब्यासगादी धन्यवाद देती है जिनके दोरा प्रचार प्रशार में मदद मिली है कारिक्रम में किसी प्रकार से उनको भी धेर पुन्न प्राप्त हो मेरे गुरु का आशिरवाद मिले उनके घर में भी सुक संती रहे और भाईयों बहनों कबीर साहिब कहते हैं तीन प्रकार का दुख होता है आधी ब्याधी उपाधी ये तीनों प्रकार का दुख मिटाने के लिए मानसिक दुख बिबेग से मिटेगा और बीमारी का सरीर की बीमारी का दुख परहेश और स्वस्त रहना इसके लिए जरूरी है तब मिटेगा और उपादी का दुख संदोस करने से मिटेगा आपके सब दुख दूर हो ऐसी में शुब कामना करता हूँ और यहां बहुत पंथ के लोग इकठे हुए है बाबा जैगुर्देव को मानने वाले भी आए है दामा खेड़ा गद्धी को मानने वाले आए है और यहां पर खरसिया गद्धी को मानने वाले आए है कबीर को मानने वाले रामचरित मानस को जैनने मानने वाले और यहां पर हर मतपंथ के लोग इकठे हुए हैं हिंदू भाई सब इकठे हुए हैं स्वैद कोई मुस्लिम भाई भी आये हो सबको मैं मतमजहिव संपरदाय वालों को धन्यवाद देता हूं और सभी के लिए मैं सुब कामना करता हूं आपके घर में कम से कम एक एक दिब्यातमा स्रेष्ठातमा पुत्र की रोप में या नाती पोता की रोप में जनम ले जो तुमारे घर में उजाला कर दे और तकलीफे सब मिटा दे ऐसा ये व्यासगादी आसिरवाद दे रही है और माताओं बहनों के लिए मेरी सुब कामना है कि प्रेम से वेठे वेठे उन्होंने धाई तीन घंटे तक वेठी रही है मैं यहाँ आया हूँ डेढ़ बजे पहुचा हूँ पौने दो बजे करीब अब पौने पाँच हो रहा तीन घंटा हो गया है बहुत ही लंबा चलाया हूँ ऐसे चार बजे बंद करने का था लेकिन बंद इसलिए नहीं कर रहा हूँ कि मेरा मन नहीं बंद करने का है बंद इसलिए नहीं कर रहा हूँ कि तुम भी बंद नहीं करवा रहे हो बंद इसलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि इतना पैसा लग गया इतना मेहना से तुम डेजल पेटरोल फोग कर कार मोटर साइकल में आये हो तो आधा घंटा ज्यादा सुनने को आपको मिलना चाहिए कम सुनने को नहीं मिलना चाहिए इसलिए बंद नहीं कर रहा हूँ और आपका सुभाव सुन्दर बने आपका चरित्र सुन्दर हो आपकी घर में लच्छमी का निवास हो आपका कल्यान हो घुटनों पर हाथ रखिए पहली अंगुली अंगुठा जोड़िए और कुछ हमारे अतित आये हैं विशेस अतित उनको भी हम धन्यवात देते हैं स्री तिलक राम साहु तोरला खड़े हो जाएंगे जिनका नाम लोगा स्री विश्राम चंद्राकर कोड़ापुरी तो का राम साहु तोरला खड़े हो जाना वैया मान जाना हाँ ताली बजा दिया करना तुम लोग स्री कामता चंद्राकर नानापुरी श्री गेंद राम साहू गुरुजी कहा है और श्री कुमार चंद्रा कर कोडापुरी असोख साहू छीर पानी और टबेलन साहू नननापुरी मनसा राम साहू तोरला सोन लाल निर्मल कर निवरुगाउं निवरुगाउं लीला राम साहू कोडापुरी अमरतलाल साभू छुट खुड़ी घुट खुड़ी घुट खुड़ी घुट कुंड़ी घुदूर कुंड़ी घुवर कुंड़ी तुम तो समझ गे न हम बोल नहीं पाएंगे साभ लिखा लें अजे सहु सारिशलाल सुरेश सहु सावंतपुर भागवत प्रसास सहु सिचक नानापुरी चित्रकुवार सहु तिलई भाट गोलू चंद्राकर कोडापुरी सिवा चंद्राकर निवरगाउं रामा अउतार सहु निवरगाउं इनको सबको व्यासकादी धन्यवाद देती है ग्राम बैठा पाठ तहसील कोटा पिलासपुर अमरनाथ यादो स्री शारदा कौशिक प्रोग्राम की मांग किये हैं इनको मैं सुब गामना करता हूँ अमरनाथ यादो खड़े हो ये कौन है अमरनाथ यादो ये है देखो और स्री शारदा कौशिक तुम भी खड़े हो ये भी है इनके यहाँ भी प्रोग्राम होगा ये बैठा पाठ गाउं है बैठा पाठ बेडा पार ये सब का बेड़ा पार लगाएंगे मेरा भी बेड़ा पार करेंगे देखो हम लोग दूसरे दूसरे प्रदेश के हैं विदेशी हैं भासा समस्ते नहीं बेड़ा पार को बैठा पाट बता दिया तुम लोग नाराज ना होना अब जिसने लिख कर दिया है वो भी मद्यपरदेश का है गुजरात तरफ का अब मैं हूँ नैपाल बाडर तरफ का लिखने वाला भी बिदेशी हैं और हम भी बिदेशी तो उसमें घड़बर हो जाता है कभी कभी बोलने में और सभी लोग अपने अब तो मैं पूरा बताया विने भोजन बनाने बरतन भी मेरे साथ आता है बनाने वाले हम लोग सोहम बनाते हैं बरतन धोने वाले करमचारी भी आते हैं सारा सिस्टम यानि ये कही काउंटर पर सरुपलद भागं भाग कुछ नहीं अभी देखो न वो आरामसे बेठे हैं, जो प्रोग्राम आयोजक है, खड़े हो ज़रा, हाँ, क्या नम अबार? जले उस्षर साहूँ, ङारामसे बेठे हैं, ऐसे लगता है कि प्रोग्राम कोई धूसरी खो रहा है, बिना टेंसन के हमें खोब हसते हैं हाँ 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 क्योंकि विजली चली जाए तो बहुत बड़ा जनरेटर भी मेरे साथ आया है 40 किलोबाट का बिना आवाज का और पीछे ही ट्रक में ही रहता उतरता नहीं है खुर-खुर-खुर-खुर चलता आवाज आती नहीं है और बिल्कुल न्यू है बिगड़ने के सवाल है नहीं है धुमा देता नहीं है और डीजल ऐसे खाता है जैसे उट पानी पीता है खौब बहुत कम डीजल में चलता है न्यू माड़ल वो भी है साथ में शारा इसमें लाइट लगाने का भी सिस्टम साथ में सब कुछ बस खाली भोजन आपका लेता हूँ भोजन और इच्छा अनुसार दच्छिना दच्छिना दे दो संतों को दच्छिना मुझे दच्छिना वो भी कमपलसरी नहीं है थोड़ा कम भी दे दोगे लेकिन किसे बताना मत ने दूजरा भी कम देगा चल जाएगा और कोई ज्यादा दे तो इनाउंस करवा देता है ताकि सब लोग ज्यादा देगा और कोई कम दे तो कहते हैं गुप्त रखो क्योंकि विवस्था को चलाना भी पड़ेगा थोड़ा और मुझे आपके हाँ सबसे अच्छा तो यहां के स्रोता लगे है सरल स्रोता, प्रेमी स्रोता, और बड़े मस्त स्रोता हम हसते हैं वो भी हसते हैं तो ऐसा आनन्द आ गया हमारा आपके साथ तालमेल बैठ गया है तालमेल अब इसको समझना यह विसेश दानबीर का है उज्जेन में आश्रम बन रहा है मद्धिप्रदेश में उज्जेन तीरत में उसके लिए आप लोगों से सहयोग उज्जेन आश्रम की कमेटी मांग रही है वहाँ उज्जेन आश्रम का कर्यले है इधर कर्यले है अपने इच्छा नुसार श्रद्धा नुसार अधिक से अधिक आप सहयोग देना और वो आपका आश्रम की निर्मान में लगेगा भाईयों बहनों ऐसे पर्चे भी आपको दिये जाएंगे इनको ले लेना और कल के लिए निवेदन है कि आप एक एक लोग मेरी आज्या है पाँच पाँच लोगों को लेकर आना और कल राइट एक बजे उपस्तित होना तुम भी देर न करना आज प्रथम दिन था थोड़ा देर हुई और कल इधर जो विशेश अतित लोगों भी आना क्योंकि प्रवचन इसलिए सुनना चाहिए अपना सुभाव अच्छा बने चरितर अच्छा बने घर में शांती रहे और आत्मा का कल्याण हो इसलिए ये सब करना और आपको मैं शुब कामना करता हूँ अब आरती तैयार होकर आ चुकी है अब मैं आरती के लिए इजाज़त देता हूँ कि सब के तक आरती पहुँचा दे जल्दी से और सत्संग विसरजन का मंत्र बोले और यहां से जब हम छुट्टी देंगे तब जाना और जाकर के आश्रम से ज्ञान की किताबों की दुकान आई है वहां से ज्ञान की किताबे लेना प्रवचन के पेंडराइब भी लेना और साथ साथ में प्रवचन के मेमोरी कारड भी लेना जो मोबाइल में लगाकर टीबी में लगाकर सुन सकोगे सौसो घंटे का प्रवचन और साथ में आपके घरों में शंत महान पूरशों गुरुजनों की तस्बीर होना चाहिए उसे घर में भूत परेत का बास नहीं रहता है और जेसके घर में गुरु की भक्ती है उसके घर में याद रखना शान्ती बहुत रहती है तो भक्ती भी करना गुरुमंत्र भी लेना गुरुदिछा भी लेना शिश भी बनना और शिश बनने का मौका कल आपको दिया जाएगा कल सर्षंग के बाद गुरुमंत्र भी प्रदान किया जाएगा घुटनों पर हाथ रखिए पहली अंगुली अंगुठा चूड़िए तीन उगलिया फैलाईए रीड को सीधा कीजिए और अपने स्वास्त को अच्छा बनाईए आपका स्वास्त भी अच्छा रहना चाहिए इसके लिए आप व्यायाम भी कीजिए इसके लिए भोजन कम कीजिए जल पर र्याप्त पीजिए लंबी सास खाली पेट सुबें खेचिए और लंबी सास छोड़िए इसके लिए ठाहा का मार कर हैंसिये और अयरवेदिक दवाईयों का प्रियोक करके बीमारी को जड़ से भगाईए अईरुवेदिक दवाईयों में श्री चिवन अईरुवेदिक कम्पनी की डिस्टिब्यूटर राजस्थान से यहां आये हैं महिंद्र सिंग्जी और वे बवासीर की पेटेंट दवा घुटना दर्ध कमर दर्ध की पेटेंट दवा और कबजियत की पेटेंट और उनकी पास में करीब पचास प्रकार की दवाएं है जो की लाखों लोगों को फायदा हो चुका है हमारे भी कुछ संत लोगों को पत्री थी आपरिशन की नौबत आ रही थी उनकी दवा से एक महिना में पत्री गलकर खतम हो गई ऐसा ये प्रमाण है और साथ में एक महिला आश्रम के पडोस में घुटना दर्द से परिशान थी चल नहीं पाती थी एक महिने दवा खाया उसने तो तीन मंजिल की सिर्णिया चड़ रही है उनके पती का नाम जागेशर परिशाद वर्मा है और वो बहुत ही सज्जन लोग थे तो चार महिने की दवा फिल ले गई एनार्ट पाउटा ऐसी ऐसी आपके दुखदर्द को मिटाने वाली पाईयों बहनों मैं आपको धन्यवाद देता हूँ सुब कामना करता हूँ आप लोग महान हैं सिरी किसुन सहु ग्राम कुमारी जिला दुर्ग से आए हैं उनको मैं बहुत बहुत आशिरवाद देता हूँ इतनी दूर से ये स्रोता आए हैं खड़े होकर दरसंदे ये दे प्लच में याद में तो इनको मैं आशिरवाद देता हूँ आपका प्रोग्राम होगा पती पतनी दोनों सिच्छक से चिका हैं काफी दूर से इनका आना हुआ है आशिरवाद है धन्यवाद है और यहां एक परोब कर फाउंडेशन संस्था आई है जिसमें यस्वंत सहु नरेश शहु परोब कारड बना रहे हैं जिस कारड के माध्यम से आप किसी होस्पिटल में जाएंगे प्राइबेट होस्पिटल में सायद 300 या 400 रुपिय में कारड बनता है तो वहां पर आपकी जो यह बोलते हैं न डॉक्टर की फीश वो फ्री रहेगी वो कारड दिखान से चाहे 20 बार दिखाओ साल भर में चाहे 50 बार दिखाओ वो फ्री जो 100-200 लेता वो नहीं लेगा और जाच में भी 30 परसंट 50 परसंट चूट और बहुत तरह से उसमें आपका फायदा होगा एक कारड बनाओगे उसमें पती पतनी या परिवार का इलाज होगे उसमें आप पास लिख के आया है वो संस्था में आप संपर करेंगे और बहुत बहुत धन्यवाद है आशिरवाद है सुब कामना है मैं तो बड़ा प्रशन हुआ आप सभी से मिल करके कि आप लोग कितने महान हैं जो आज मुझ जैसे संत को नेपाल बोर्डर से बुला करके कबीर साहि सब्ध के शब्द सुनाने के लिए क्रश्ण की गीता सुनाने के लिए मानस की चौपाईया सुनाने के लिए मंत्रित किया सबको सुख कामना है अब हमारे आरति ठाल पहुँच चुकी है इसलिए विसरजन को हम संचिप्त कर देते हैं आप अंजुली बान कर साहिबंद की बोले पहले कहें शाहिब बंद की बैस अब घुटनों पर हाथ रख लें सरवी भवन तो सुखी नह सरवी शन